नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों, उत्तराखंड एलटी गणित की हमने एक विशेष सीरीज़ चलाई है जिसमें हम आपको टॉपिक वाइज एमसीक्यू प्रोवाइड करवाते हैं। तो इसी क्रम में आज हम आपके लिए differential equation टॉपिक लेकर आए हैं। दोस्तों, काफ़ी ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफ़ी अच्छा टॉपिक है क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के हिसाब से। Differential equation में हम differential equation और पार्शियल differential equation दोनों के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, क्योंकि एलटी गणित के सिलेबस के अकॉर्डिंग पार्शियल differential equation भी इसमें इंक्लूड होना चाहिए। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक ऑलरेडी अबाउट सेक्शन में अवेलेबल है। उसके अलावा मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, u बराबर है x cube plus y cube plus z cube plus three x y z, then x del u by del x plus y del u by del y plus z del u by del z, इसकी वैल्यू आपने निकालनी है। तो दोस्तों, ये पार्शियल differential equation का क्वेश्चन है। देखिए इसको कैसे करेंगे, पहले मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, u बराबर है x cube plus y cube plus z cube plus three x y z. ठीक है, आपको क्या क्या निकालना है आप यहाँ पर से देख लीजिए, del u by del x, del u by del y and del u by del z. तो आप पार्शियली इसको डिफरेंशिएट करिए। पार्शियली का मतलब क्या होता है, कहने का मतलब ये है कि जब आप जिसके रिस्पेक्ट में आप डिफरेंशिएट करते हैं तो उसी के रिस्पेक्ट में आप डिफरेंशिएट करेंगे, अदर को आप इग्नोर कर देंगे या फिर अदर को आप क्या करेंगे, कांस्टेंट ट्रीट करेंगे। ठीक है, तो आप बस x को ही ध्यान में रखें, यहाँ पर आपने डिफरेंशिएट करना है सिर्फ x वाले टर्म को। तो यहाँ पर देखिए ये क्या हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है, y का जीरो हो जाएगा, z का जीरो हो जाएगा, इसीलिए इसको पार्शियल डिफरेंशियल कहा जाता है। पार्शियल का मतलब ही क्या होगी कि आपने पार्शियलिटी कर दी कि आपने सिर्फ x को ही एज ए वेरिएबल माना और बाकी को आप क्या करेंगे, कांस्टेंट ट्रीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए x is only the variable, so we will get three y z. Okay, आपको चाहिए x del u by del x, तो एक काम करता हूँ मैं इसको x से मल्टीप्लाई भी कर देता हूँ। तो यहाँ पर से x से अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये भी आपका x से इस तरह से मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है, आप चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको क्या निकालना है इसके बाद, del u by del y. तो del u by del y क्या हो जाएगा दोस्तों, इसी तरीके से आप करेंगे। यहाँ पर आप देखिए del u by del y ये हो जाएगा, ये तो पहले वाले का तो ज़ीरो हो जाएगा, three y square plus again इसका ज़ीरो हो जाएगा और फिर y का आप डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो थ्री एक्स जेड आपको मिल जाएगा। ठीक है, और फिर आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है y del u by del y. तो यहाँ पर आप y से मल्टीप्लाई कर देंगे इस तरीके से। ठीक है, इसी की तरह से आप z del u by del z निकालिए, ठीक है, मैं काम करता हूँ z से पहले ही मल्टीप्लाई कर देता हूँ और उसके बाद डिफ्रेंशिएट कर देता हूँ इसको पार्शियली। देखिए अगर मैं इसको पार्शियली डिफ्रेंशिएट करूँगा तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा, मुझे मिलेगा three z square plus and इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये मिल जाएगा थ्री एक्स वाई। ठीक है, अब आपको क्या करना होगा, ऑफकोर्स वन टू और थ्री, इन तीनों को आप क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो जब आप इसको ऐड करेंगे दोस्तों तो मैं इसको ज़रा सा छोटा कर देता हूँ ताकि आपको सिंपली ये समझ में आ जाए। तो देखिए कैसे होगा ये। अब आप इनको ऐड करिए, तो जब मैं इनको ऐड करूँगा तो यहाँ से x del u by del x plus y del u by del y plus z del u by del z. ठीक है, अब आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए अंदर, x से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा three x cube plus three x y z plus three y cube plus three x y z and plus three z cube plus three x y z. ठीक है, और फिर इसके बाद क्या करेंगे, आपने आर एच एस में देखना है राइट हैंड साइड पे, इसको तो छोड़ दीजिए, इससे कोई मतलब नहीं हमारा, थ्री कॉमन ले लेंगे तो अंदर क्या बच जाएगा, अंदर बच जाएगा दोस्तों x cube plus y cube plus z cube plus x y z x y z x y z, it simply means three x y z. ठीक है, तो अगर आप ऊपर देखें इसकी वैल्यू आपकी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी वैल्यू है u, तो इसकी वैल्यू अगर u है तो इस टोटल की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, थ्री you हो जाएगी दोस्तों। तो यहाँ पर से अगर आप देखेंगे तो इसका राइट आंसर थ्री you निकल कर आता है। तो यानी कि इसका राइट आंसर कितना है दोस्तों, थ्री you. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। ओके, तो इस तरह से हम इन क्वेश्चंस को करते करते हैं। पीजीटी परीक्षा दो हज़ार नौ में आया हुआ है, देखिए इस तरह के क्वेश्चन भी आ जाते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न काफ़ी अच्छा है, प्रश्न है one upon D square plus A square cos A x का आपको मान निकालना है और आपको वैल्यू निकालनी है। दोस्तों अगर आपने differential equation के क्वेश्चंस अगर आपने अच्छे से कई करे होंगे तो ये दोस्तों आपका हायर ऑर्डर के differential equation को सॉल्व करने वाली इक्वेशन को आप किस तरीके से सॉल्व करते हैं, इसमें हम सी एफ और पी आई निकालते हैं। तो पी आई का मतलब होता है पर्टिकुलर इंटीग्रल, you आप किस तरीके से निकालते हैं। देखिए अगर कोई भी ऊपर साइन या कॉस हो, ठीक है, नीचे अगर आपका फंक्शन डी की फॉर्म में है, ठीक है, तो आप यहाँ पर डी स्क्वायर की जगह पर माइनस ऑफ ए स्क्वायर रखते हैं, ठीक है, ये रूल कहलाता है, ठीक है। और अगर सपोज करो एक्सपोनेंशियल की फॉर्म में हो और नीचे अगर फंक्शन ऑफ डी हो तो आप क्या करते हैं, डी की जगह पे ए रख देते हैं डायरेक्टली, ठीक है। अब अगर ये रूल सिंपली इस तरीके से हो जाए तो बहुत बढ़िया है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि अगर मैं कॉस ए एक्स है, कॉस ए एक्स की वैल्यू है, यहाँ पर कॉस ए एक्स या फिर साइन एक्स दोनों चल जाएंगे, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, डी स्क्वायर की जगह पे माइनस ए स्क्वायर रख देता हूँ। तो यहाँ पर अगर मैं डी स्क्वायर की जगह पे माइनस ए स्क्वायर रख दूंगा तो ये ए स्क्वायर ए स्क्वायर ये तो जीरो हो जाएगा भाई, अपॉन में जीरो हो जाएगा, तो फिर वैल्यू निकल नहीं पाएगी। तो अब हमें क्या करना पड़ता है, इसके लिए कुछ जोड़ तोड़ अपनाने पड़ते हैं। अब जोड़ तोड़ क्या होंगे मैं आपको बताता हूँ इस क्वेश्चन को। देखिए सबसे पहले हम एक काम करेंगे, इसमें हम पहले मैं काम करता हूँ, इसको थोड़ा मैं इरेज कर देता हूँ, फिर देखते हैं कि इसका किस तरह से सॉल्यूशन निकाला जाएगा। देखिए मेरा काम सबसे पहले ये रहेगा कि मैं इसको पहले थोड़ा ब्रेक कर दूं। अगर मैं इसको ब्रेक करूंगा तो one upon D square plus A square को मैं ऐसा लिख सकता हूँ, D plus I A into D minus I A, ठीक है। अब जो ये कॉस ए एक्स है, देखिए कॉस ए एक्स को मैं एज we know that, मैं यहाँ पर आपके सामने एक रूल लिख देता हूँ। देखिए आपने येलर फंक्शन जरूर सुना होगा नाम, ई की पावर आई थीटा। ई की पावर आई थीटा क्या होता है दोस्तों, cos theta plus I sine theta. तो cos A X plus I sine A X, मैं इसको इस तरह की फॉर्म में लिख सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर एक्चुअली जो कॉस ए एक्स है it is nothing but the real part of e की पावर आई एक्स, मैं लिख सकता हूँ इसको ऐसा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर यही करना है, मैं क्या लिख देता हूँ कि जो कॉस ए एक्स है उसकी जगह पे मैं लिख देता हूँ रियल पार्ट ऑफ ई की पावर आई ए एक्स। कोई दिक्कत होगी? नहीं होगी, ठीक है। मैंने ये यहाँ पर थोड़ा करना है, यानी कि D square plus A square को मैं D plus I A D minus I A लिख देता हूँ और कॉस ए एक्स को मैं ई की पावर आई ए एक्स लिख सकता हूँ, ठीक है। अब जैसा कि मैंने अभी आपको रूल बताया कि जब ई की power A X upon function of D हो तो आप क्या कर सकते हैं, वहाँ पर डायरेक्टली डी की जगह पर ए रख सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप डी की जगह पे आई ए रख दें, यहाँ पर नहीं रखेंगे क्योंकि यहाँ पर रखेंगे तो भाई जीरो हो जाएगा, फिर वही कंडीशन। तो यहाँ पर तो हम रख सकते हैं। तो अब आप क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर से मैं अब ये रियल पार्ट हो जाएगा और मैंने पहले बोला इसकी जगह पर अब आई ए रख दो, तो ये तो हो जाएगा one upon two I A, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। ई की power I A x upon D minus I A, क्योंकि यही पार्ट दोस्तों दिक्कत कर रहा है, है ना, ठीक है। अब यहाँ पर से देखिए, यहीं पर से इस स्टेप की यूएसपी स्टार्ट होती है। देखिए यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जब भी अगर ई की power A x upon F D में अगर एफ ए बराबर अगर ज़ीरो हो जाए, अगर ये बराबर ज़ीरो हो जाए तो हम क्या करते हैं, इसको शिफ्ट कर देते हैं। जैसे ही हम इसको शिफ्ट करेंगे तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा विथ डी प्लस ए, ठीक है। ये आप रूल को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। करना क्या है, इसको आप शिफ्ट कर देंगे यहाँ से, तो ये जो शिफ्ट होता है यानी कि एक तरीके से इसको ओरिजिन शिफ्टिंग भी मान सकते हैं, तो जो d है वो d प्लस ए शिफ्ट हो जाएगा। तो आपने यहाँ पर क्या करना है, रियल पार्ट तो ऐसे ही चलेगा one upon two I A, आप इसको यहाँ से शिफ्ट कर देंगे। जब इसको शिफ्ट करेंगे तो e की पावर आई ए एक्स हो जाएगा, और जैसे मैंने पहले ही बोला कि d की जगह पर क्या हो जाएगा, d प्लस ए, तो यहाँ पर d प्लस आई ए हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखिए कैंसिल आउट हो गए। अब d रिप्रेजेंट करता है डिफरेंशिएशन को, तो वन अपॉन डी ऑफकोर्स किसको रिप्रेजेंट करेगा, इंटीग्रेशन को। तो one upon D of one यानी इंटीग्रेशन ऑफ वन यानी क्या होता है, एक्स होता है। तो one upon twice of I A E की पावर आई ए एक्स, और ये हो जाएगा दोस्तों one upon sorry x, one upon x नहीं एक्स, ठीक है। तो अब यहाँ से जैसा कि आपको निकालना है रियल पार्ट, अब इस, अब आपके लिए क्वेश्चन बहुत सिंपल हो गया। रियल पार्ट ऑफ ई की power I A x upon इस, इस पूरे फंक्शन का आपको रियल पार्ट निकालना है। तो अब इसको रखिए cos A x plus I sine A x है, है ना, डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा दोस्तों, ट्वाइस ऑफ आई ए। तो अगर आप इसको अलग-अलग डिवाइड करें तो इसका रियल पार्ट, इसका रियल पार्ट आपको निकालना है, ठीक है। तो इसका रियल पार्ट आप निकालिए, देखिए ये हो जाएगा x cos two A divided by twice of I A plus, देखिए आई से आई इसमें कैंसिल्ड हो जाएगा, x upon two A sine A x. तो आप देख सकते हैं वन अपॉन आई जाके ऊपर माइनस आई बन जाएगा, तो ये तो आपका इसका इमेजनरी पार्ट है, तो यही दोस्तों इसका रियल पार्ट है। तो रियल पार्ट की वैल्यू क्या आ गई, ये आ गई x upon twice of A sine A x. बहुत ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कितना आ गया, x upon two A sine A x. तो यहाँ पर से देखा जाए तो सी ऑप्शन इज राइट.
इसके बाद एक बहुत अच्छा question, order and degree of a differential equation. Order and degree of differential equation, जब हम differential equation पढ़ते हैं तो पहले सीखते हैं कि भाई ऑर्डर एंड डिग्री कैसे निकाली जाती है। अगर आप देखें तो ऑर्डर का मतलब क्या होता है, order of a differential equation means simply that the order of highest order derivative. जो आपके differential equation में हाईएस्ट ऑर्डर का डेरिवेटिव होगा उसका जो ऑर्डर होगा वही differential equation का ऑर्डर होता है। और इसके बाद जब डिग्री की बात करते हैं तो जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव आपने निकाला उसकी पावर वो क्या बन जाती है, डिग्री बन जाती है। ठीक है, इस रूल को आपने ध्यान में रखना है। लेकिन एक चीज़ इसमें और है कि जैसे अगर आपको sine d y by d x, cos d y by d x and ऐसे ही ई की power d y by d x, है ना, या कभी हो सकता है d square y by d x, तो ऐसे जब आपको टर्म्स दिखाई देंगे तो उनकी डिग्री नॉट डिफाइंड हो जाती है। हालांकि उनका ऑर्डर तो डिफाइंड होता है लेकिन डिग्री नॉट डिफाइंड हो जाती है, इसको आपने ध्यान में रखना है। ठीक है, तो अब हम यहाँ पर इसी का प्रयोग करेंगे। देखिए कैसे करेंगे इसको। अब देखिए सबसे पहले तो आप स्क्वायर करिए बोथ साइड। देखिए जब हम बोथ साइड स्क्वायर कर देंगे तो पहले तो आप इस पार्ट को इधर ले जाइए, ये हो जाएगा one plus d y by d x का होल स्क्वायर, क्योंकि पहले आप इसको प्रॉपर फॉर्म में लिखिए, ये है थ्री बाई टू की फॉर्म में, तो आपको पहले इसका स्क्वायर करना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पर से आप बस इसका क्या कर दीजिए, स्क्वायर कर दीजिए। तो अगर मैं इसका स्क्वायर कर दूंगा तो ये हो जाएगा one upon d y by d x का होल स्क्वायर की power three is equal to हो जाएगा टेन का स्क्वायर कितना हो जाएगा हंड्रेड, और d square y by d x का होल स्क्वायर। ठीक है ना, मतलब हमारा मोटिव इसमें क्या होता है दोस्तों, हमारा मोटिव ये होता है कि हम इसको प्रॉपर एक पॉलिनोमियल की फॉर्म में कन्वर्ट कर दें। ठीक है ना, पॉलिनोमियल में क्या होता है, जनरली में पावर में आपके नेचुरल नंबर ही रहते हैं, है ना, आप कोई इंटीजर नहीं रख सकते, आप वन बाई टू नहीं रख सकते और थ्री बाई टू नहीं रख सकते। ठीक है ना, तो जब भी हम बात करते हैं पॉलिनोमियल फंक्शन की, तो पॉलिनोमियल फंक्शन में क्या होता है, पावर हमेशा one two three four five six seven ऐसे की फॉर्म में रहती है। तो अब ये आपका हो गया प्रॉपरली, इसको आपको फर्दर आगे सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है, बस ये आपका देख सकते हैं कि आपका एक पॉलिनोमियल की फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, लीनियर फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि क्योंकि ये पॉलिनोमियल की फॉर्म में कन्वर्ट हो गया है तो इसमें हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव ये है, आप देख सकते हैं कि हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है d square y by d x square. तो इसका ऑर्डर कितना है, टू है। तो यही differential equation का भी ऑर्डर होगा, ठीक है। और इसके बाद जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव होता है उसकी पावर को ही चेक करते हैं, तो हम इसी की पावर को चेक करेंगे, तो यही दोस्तों क्या कहलाती है, डिग्री कहलाती है। आपको इसको चेक नहीं करना है, कहीं ऐसा ना कर देना कि भाई इसका अगर आपने इसका सिक्स आएगा, क्योंकि इसको हम खोलेंगे तो अभी सिक्स आएगा, तो ऐसा नहीं कि भाई डिग्री सिक्स कर दी, नहीं, जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव निकाला उसका ऑर्डर ही differential equation का ऑर्डर है, और उसकी पावर यानी कि जो उसके पावर आएगी वही उसकी डिग्री है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब इसी पर बेस एक और क्वेश्चन देखिए, अवकल समीकरण का क्रम होगा, आपने बताना है कि इसका ऑर्डर क्या होगा। तो देखिए पहले से ही ये एक पॉलिनोमियल की फॉर्म में कन्वर्ट है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, इसमें हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव देखना है। तो आप देख सकते हैं कि ये वाला इसका हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, तो इसका ऑर्डर क्या होगा दोस्तों, ऑफकोर्स थ्री हो जाएगा। तो ये differential equation का ऑर्डर भी थ्री है। और इसकी अगर हम डिग्री की बात करें तो डिग्री इसमें कितनी होगी दोस्तों, दो इसकी डिग्री होगी, ठीक है। यहाँ पर आप साफ-साफ देख सकते हैं। तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है और एग्जाम में देखिए आ गया। तो आप सबसे पहले तो आपका काम यही रहेगा कि इसको एक सिंपल पॉलिनोमियल की फॉर्म में कन्वर्ट करना। इसके बाद अगला क्वेश्चन अवकल समीकरण का हल है, आपने सॉल्यूशन ऑफ differential equation निकालना है। देखिए आप देख सकते हैं ये आपकी एक differential equation है जिसका ऑर्डर टू है, ठीक है, लेकिन डिग्री वन है। तो आप इसको किस तरीके से निकालेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ये differential equation है और ये अगेन एग्जांपल है आपका एक लीनियर differential equation का, लेकिन इसका ऑर्डर टू है, ठीक है। तो आप इस तरह की क्वेश्चन को आप बहुत ईजिली आप सॉल्व कर सकते हैं। इसको आप किस तरीके से करते हैं पहले मैं आपको बता दूं। देखिए यहाँ पर क्योंकि ज़ीरो है तो ज़ीरो ने हमारा बहुत काम आसान कर दिया है। इसके सॉल्यूशन को आप दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक होता है सी एफ और एक होता है पी आई, ठीक है। पी आई को निकालने के लिए यहाँ पर कोई वेरिएबल होना आवश्यक हो जाता है, तो क्योंकि यहाँ पर ज़ीरो है तो पी आई भी ज़ीरो हो जाता है। तो ये वाला पार्ट तो आपको निकालने की आवश्यकता नहीं है, आपको सिर्फ निकालना है सी एफ, ठीक है। सी एफ का मतलब होता है आपका कॉम्प्लीमेंट्री फैक्टर्स। तो कॉम्प्लीमेंट्री फैक्टर्स कैसे निकाले जाते हैं, पहले यहाँ पर आप देखिए। सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, D Y by D x, जिससे हमारा जो डी बाई डी एक्स है इसको मैं लेट कैपिटल डी मान लेता हूँ, ठीक है। तो कैपिटल डी अगर मैं मान लूँगा तो जो डी स्क्वायर है वो क्या बन जाएगा, डी स्क्वायर, मतलब D square y by D x square capital D square बन जाएगा, minus three D minus four, और यहाँ पर से कितना आ जाएगा y बराबर ज़ीरो। हम इसको इस तरह के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है ना। अब कैपिटल डी स्क्वायर को मैं लेट सपोज करूँ कुछ देर के लिए m मान लेता हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा m square minus three m minus four, ये आपके सामने एक इक्वेशन आ गई, लेट बराबर मैंने इसको क्या मान लिया, ज़ीरो मान लिया, ठीक है। यानी कि मुझे इसके क्या करने पड़ेंगे, फैक्टर निकालने पड़ेंगे। तो देखिए इसको किस तरह से निकालते हैं, पहले आप इसके फैक्टर निकालिए। यही तरीका दोस्तों सी एफ को निकालने का होता है। तो m square minus देखिए फोर वन जा होता है फोर, तो four m plus m minus four बराबर ज़ीरो। तो यहाँ पर से m m minus four plus one m minus four बराबर ज़ीरो। सो ये हो जाएगा m बराबर माइनस वन और m बराबर फोर, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों इसका जो सॉल्यूशन होता है, जैसे ये आपके m1 और m2 आ गए, तो अगर जब सी एफ इस टाइप की फॉर्म में आए तो सी एफ का सॉल्यूशन आप ध्यान में रखेंगे, ये होता है सी वन ई की power m one x plus c two e की पावर एम टू एक्स, ये इसका दोस्तों सॉल्यूशन हो जाता है, ठीक है। अब ये कैसे होता है, काफ़ी लंबी प्रोसेस है, कभी differential equation आपके सामने जब हम टॉपिक लेकर आएंगे और इस टॉपिक को लेकर आएंगे तो फिर आपको मैं अच्छे से बताऊंगा। फिलहाल आप इसको ऐसे ध्यान में रखिए। तो यहाँ पर से देखिए क्या हो जाएगा, सी वन ई की power x minus x plus c two e की पावर फोर एक्स, ठीक है। तो ये इसका दोस्तों सॉल्यूशन है, ठीक है। या सी वन और सी टू आपस में इंटरचेंज भी हो सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये इसका सी एफ है। और जो <clears throat> P I वाला पार्ट मैंने पहले ही बोला, पी आई वाला पार्ट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। कभी इसमें क्या हो जाता है कि रिपीटेशन हो जाता है, तो रिपीटेशन के केस में क्या होगा, जैसे माना आपके सपोज करो एम वन और एम टू दोनों बराबर आ रहे होते तो क्या होता, वन कॉमा टू आ रहे होते, वन कॉमा वन आ रहे होते, तो फिर क्या हो जाता दोस्तों, ये हो जाता, ये हो जाता c one plus c two x हो जाता और ई की पावर एक्स हो जाता, क्योंकि यहाँ पर वन है, ठीक है। अब माना कभी ऐसा भी हो सकता है कि तीन रिपीट हो गए, जैसे माना टू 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 तीन रिपीट हो गए, तो क्या होगा, तो ये हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा c one plus c two x plus c three x square, ठीक है। और यहाँ पर आ जाएगा ई की पावर, क्योंकि यहाँ पर टू है तो टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। कभी ऐसा होता है कि दो रिपीट हो रहे और एक रिपीट नहीं हो रहा, तो दो रिपीट हो रहे तो वहाँ पर क्या लगेगा, वहाँ पर लगेगा c one plus c two e की पावर टू एक्स, ठीक है, और प्लस यहाँ पर आ जाएगा सी थ्री ई की पावर एक्स। तो ऐसे करके रूल बनता है। तो इस तरह से दोस्तों हम सी एफ को निकालते हैं। तो इस समय पे पी आई निकालने की आवश्यकता नहीं थी, तो अपने आप ही आपका ये हो गया। तो यहाँ पर देखते हैं कि कोई इसका आंसर सही बैठ रहा है नहीं बैठ रहा है। बिल्कुल सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट बैठ रहा है, सी वन ई की power minus x plus c two e की power four x is a right answer. हो सकता है कि कभी ये आपस में इंटरचेंज हो जाए, लेकिन आपने देखना है ई की पावर माइनस एक्स और ई की पावर फोर एक्स कहाँ पर दिख रहा है। सी वन सी टू आपस में इंटरचेंज भी हो सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं। कोई हो सकता है कि भाई एम वन को फोर मान ले और एम टू को माइनस वन मान ले, तो भी क्या है ना। इसके बाद अगला प्रश्न, अवकल समीकरण one minus x square d y by d x minus x y बराबर वन का समकलन गुणांक है, यानी इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना है differential equation. तो दोस्तों ये तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ये आपका Linear differential equation with order one का एग्जांपल है। Linear differential equation with order one में हम I F निकालते हैं, तो I F की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है दोस्तों, ई की power integration P d x हम निकालते हैं, ठीक है। अगर आपके पास फॉर्म हो d y by d x, जब आपके पास इस टाइप की फॉर्म होती है d y by d x plus p y is equals to q की फॉर्म होती है, तो आप इसको इस तरह से निकालते हैं। तो आपको यहाँ पर सिर्फ ई की power integration P d x निकालना है, ठीक है। तो बस इसको आप निकालिए। पहले आप क्या करेंगे, इस इक्वेशन में d y by d x है तो इसका कोफिशिएंट तो वन होना चाहिए, तो आप क्या करेंगे वन माइनस एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे। तो वन माइनस एक्स स्क्वायर से जब ये डिवाइड हो जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा y और ये हो जाएगा one upon one minus x square, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर p और q they should be the function of x only, है ना, ये इसका रूल होता है कि ये सिर्फ x के फंक्शन होने चाहिए। तो ये इसी तरह की फॉर्म है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से p वाला पार्ट ये वाला है, ये वाला पार्ट p है और ये पार्ट q है। तो q का हमें कोई मतलब है नहीं, हमें निकालना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर e की power integration p d x। तो हम इसको निकालने का प्रयास करते हैं। तो कैसे निकालेंगे, e की पावर इंटीग्रेशन में minus x upon one minus x square आ जाएगा, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, वन माइनस एक्स स्क्वायर की जगह पे टी रख देंगे, तो ये हो जाएगा एक्स डी एक्स बराबर हो जाएगा minus d t by two, ठीक है। यहाँ पर आप माइनस ले लीजिए तो प्लस हो जाएगा, तो माइनस एक्स डी एक्स बराबर हो जाएगा डी टी बाई टू। तो आप इसको सॉल्व करिए तो यहाँ पर हो जाएगा one by two and d t upon t, okay. तो इट सिंपली मीन्स that कि भाई ई की पावर ये हो जाएगा one by two log mod t, ठीक है। तो one by two log mod t, log mod t अगर ये वन बाई टू ऊपर जाएगा तो ये बन जाएगा लॉग टी की पावर वन बाई टू। तो ई से लॉग कैंसिल आउट हो जाएगा, जैसे कि हमने पहले कई क्वेश्चन में किया है। तो एक्चुअली ये आ जाएगा under root of t, under root of t, what is the value of t, that is one minus x square. तो under root one minus x square is a integrating factor of this given differential equation. तो under root one minus x square यानी सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद एक और प्रश्न अवकल समीकरण का हल है, आपको बताना है। अगेन वेरी सिंपल क्वेश्चन, ये आपका differential equation with variable separable का क्वेश्चन है, जिसमें आप वेरिएबल को सेपरेट कर सकते हो, x को x के संग और y को y के संग। तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, इसका सॉल्यूशन आपको निकालना है। तो आप देखिए इसको किस तरह से निकालेंगे। dy by D x बराबर हो जाएगा, मैं देखिए यहाँ पर e की पावर x माइनस वाई को e की पावर x इंटू ई की पावर माइनस वाई लिख सकता हूँ, ठीक है, और plus x square into e की पावर माइनस वाई।
यहाँ पर तक तो कोई भी दिक्कत नहीं है। अब e की पावर y को आप कॉमन लेके इधर ले आइए तो ये हो जाएगा e की पावर y dy, ठीक है। और dx को मैं इधर ले जाता हूँ तो ये हो जाएगा e की power x plus x square into d x, ठीक है। यहाँ तक तो कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये मैं उठा के ये वाले पार्ट, ये दो पार्ट मैं उठा के इधर ले गया हूँ तो ये e की पावर माइनस वाई डिवाइड में जाएगा, ऊपर जाके प्लस वाई हो जाएगा और dx को मैं इधर ले गया, ठीक है। बस आप इसको अब इंटीग्रेट कर दीजिए, यहाँ पर प्लस सी आ जाएगा। इंटीग्रेट करेंगे तो ये हो जाएगा e की power y is equals to e की power x plus x square है तो x cube by three plus c. तो ये इसका दोस्तों राइट आंसर है। तो देखा जाए तो पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट इसका दिखाई देता है। तो यहाँ पर ये इस तरीके से निकाल दें। Next question, in differential equation x dy by dx plus my equals to equals to e की power minus x, if the integrating factor is one upon x square then find the value of m is. वैसा ही क्वेश्चन आ गया दोबारा से, थोड़ा इस बार इंटीग्रेटिंग फैक्टर दिया हुआ है और आपको m की वैल्यू निकालनी है। तो एज we know that सबसे पहले हम इसको प्रॉपर differential equation की फॉर्म में कन्वर्ट करने का प्रयास करेंगे, linear differential equation of order one. तो मैं क्या करूँगा, पहले x से डिवाइड कर दूंगा तो ये हो जाएगा m अपॉन एक्स और ये हो जाएगा y इक्वल्स टू e की power minus x upon x, ठीक है। मैंने क्या किया, यहाँ से इसको x से डिवाइड कर दिया। तो जब मैं इसको x से डिवाइड कर दूंगा तो आप देख सकते हैं कि ये वही वाली फॉर्म में कन्वर्ट हो गई, that is d y by d x plus p y equals to q, इस टाइप की फॉर्म में कन्वर्ट हो चुकी है, जहां p and q are the function of x only. तो यहाँ पर देख सकते हैं कि p की वैल्यू आपको मिल गई है। तो अब आपको निकालना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर। इंटीग्रेटिंग फैक्टर बराबर होता है e की power integration p d x. So e की पावर इंटीग्रेशन m और p की जगह पे क्या हो जाएगा one upon x d x, ठीक है। सो वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा लॉग मॉड एक्स एंड फिर हम यहाँ पर लॉग के फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे, x ऊपर चला जाएगा तो e log mod x की पावर m, तो ये कैंसल्ड आउट हो जाएगा तो x की पावर m, ठीक है। तो x की पावर m आपको दिया हुआ, यानी कि आपका जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर की वैल्यू आपको दे रखी है वन अपॉन एक्स स्क्वायर, ठीक है, लेकिन ये बराबर आपको दे रखा है वन अपॉन एक्स स्क्वायर। तो अगर ये वन अपॉन एक्स स्क्वायर है तो x की पावर m बराबर हो जाएगा x की पावर माइनस टू, यानी वन अपॉन एक्स स्क्वायर को हम x की पावर माइनस टू लिख सकते हैं। तो यहाँ से m बराबर कितना आ जाएगा दोस्तों, माइनस टू। तो minus two is a right answer.
इसके बाद एक और महत्वपूर्ण प्रश्न और काफ़ी एग्जाम में आता भी है, इस तरह का प्रश्न पिछले बार एलटी एग्जाम में आया भी था, तो आप इसको किस तरीके से करेंगे, बहुत सिंपल सा प्रश्न है। U बराबर है sine inverse x square minus y square upon x square plus y square, then x d u by d x plus y del u by del y की आपको वैल्यू निकालनी है। तो मैं आपको एक फॉर्मूला बताने जा रहा हूँ, इसको बोलते हैं Euler differential equation, partial differential equation, लेकिन ये होमोजीनियस के लिए अप्लाई होता है। ध्यान में रखना, ये होमोजीनियस फंक्शन के लिए अप्लाई होता है। तो x del u by del x plus y del u by del y बराबर होता है एन यू, ठीक है। इसको आप ध्यान में रखेंगे। देखिए यहाँ पर ये चीज़ ध्यान में रखना कि यहाँ पर u is a function of x y and it is homogeneous. ये क्या होता है, होमोजीनियस होता है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और जहाँ पर n is a order of homogeneous, ठीक है, n का मतलब क्या है, ऑर्डर ऑफ होमोजीनियस इक्वेशन, ये आपको ध्यान में रखना है, इससे ही ये क्वेश्चन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये अभी आपका साइन इनवर्स, ये अभी आपका होमोजीनियस की फॉर्म में नहीं है, तो एक काम करता हूँ मैं जो साइन को इधर ले आता हूँ, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन you बराबर हो जाएगा x square plus, I think x square plus है, हाँ माइनस है, ठीक है, x square minus y square upon x square plus y square की फॉर्म में मैं इसको लिख लेता हूँ, ठीक है। अब आप बताइए ये आपकी क्या है, होमोजीनियस है, तो मैं इसको कुछ देर के लिए v मान लेता हूँ, v is a function of x y। तो भाई यूलर फॉर्मूले से क्या होना चाहिए, यूलर फॉर्मूला ये कहता है x del u by del x plus y del u by del y बराबर होता है एन यू, ध्यान में रहे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स यू की जगह पे क्या है दोस्तों, v, del v by del x plus y del v by del y बराबर एन। अब आप बताइए इसका ऑर्डर कितना है। अगर आपने होमोजीनियस इक्वेशंस के बारे में पढ़ा होगा तो हम उसका ऑर्डर कैसे निकालते हैं, x की जगह पे लैम्डा x रखते हैं, y की जगह पे लैम्डा y रखते हैं, फिर लैम्डा कॉमन आ जाता है, जो लैम्डा की पावर होती है वही इसका ऑर्डर कहलाता है, ठीक है। तो अगर मैं इसका ध्यान दूं तो इसका ऑर्डर दोस्तों जीरो है, आप देख सकते हैं, यानी कि इसका ऑर्डर आपका क्या है, जीरो है। तो अगर ऑर्डर, या इसको कई जगह पे डिग्री भी बोल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आप देख सकते हैं टू में से टू कट जा रहा है, तो टू में से टू अगर कट जा रहा है तो इसका ऑर्डर जीरो आ जाएगा। तो जीरो इंटू, अब जीरो रह गया तो भाई जीरो के आगे क्या करना है, ठीक है, तो जीरो इंटू we होना था, तो जीरो इंटू we बराबर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक। अब इसके बाद आप चाहो तो इसको, इसकी वैल्यू को यहाँ पर रख सकते हैं, v की वैल्यू आपको पता है, अब वैसे तो आगे कुछ भी करने का म-, मतलब नहीं रह गया, लेकिन चलो फिर भी v की वैल्यू आपकी कितनी है दोस्तों, ये है साइन you, है ना, प्लस वाई, ये हो जाएगा डेल वाई डेल वाई, ये हो जाएगा, ये भी कितना है साइन यू बराबर है ज़ीरो, ठीक है ना। अब यहाँ पर कोई टर्म आ जाता तो फिर इसकी आ, इसको हम आगे सॉल्व करते, लेकिन चलो सपोज करो यहाँ पर कोई टर्म आ जाए तब के लिए मैं आपको आगे सॉल्व करके दिखा रहा हूँ कि कैसे कैसे करेंगे। अब साइन यू का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा cos u del u by del x, क्योंकि आफ्टर ऑल हमें तो इसकी वैल्यू निकालनी है ना, और फिर ये हो जाएगा cos u del u by del y बराबर हो जाएगा ज़ीरो। अब ये जो कॉस यू है इसको भेज दो इधर, ठीक है, तो फाइनली आ जाएगा answer x del u by del x plus y del u by del y बराबर हो जाएगा ज़ीरो, ठीक है। तो इस तरह से हम दोस्तों इसको निकाल लेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पर सपोज करो साइन यू आता तो डिवाइड में कितना आ जाता दोस्तों, कॉस यू, तो टेन you इसका आंसर हो जाता, लेकिन अभी यहाँ पर ज़ीरो हो गया तो भाई अब तो कुछ रह ही नहीं गया डिस्कस करने के लिए, ठीक। तो यहाँ पर इसका जो आंसर है दोस्तों वो कितना आएगा, ज़ीरो आएगा। ये चीज़ को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। आप इस फॉर्मूले को ध्यान में रखें, x del u by del x plus y del u by del y plus n u. ध्यान रहे ये होमोजीनियस इक्वेशन के लिए ही काम करता है, where n is a degree of homogeneous equation, ठीक है ना। डिग्री ऑर्डर जो भी कहें, डिग्री वैसे तो इस केस में डिग्री ही बोलेंगे इसको, तो डिग्री ऑफ अ डिफरेंशियल, आप sorry degree of a homogeneous equation, ठीक है, homogeneous not homogeneous differential, homogeneous equation, ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। और वैसे तो अगर हम मोर प्रिसाइसली बोलें तो दिस इज होमोजीनियस फंक्शन, ठीक है ना। तो मोर प्रिसाइसली अगर मैं इसको बोलूँगा तो इट इज़ होमोजीनियस फंक्शन, ठीक है। होमोजीनियस इक्वेशन में तो चलो सब बराबर हो जाएंगे आगे, तो it is a homogeneous function, मतलब बिल्कुल अगर अच्छे तरीके से बोलें, मतलब अगर मैथमेटिक्स टर्म में तो it is a homogeneous function, और एन आपका क्या है, it is a degree of homogeneous function. तो होमोजीनियस फंक्शन में हम इस तरह से काम करते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न, the partial differential equation originated from z बराबर a x plus b y plus a square plus b square is. आपको बताना है कि ये किससे निकल के आई है पार्शियल differential equation, ठीक। अब पार्शियल differential equation में दोस्तों ये एग्जांपल है क्लैरोट्स इक्वेशन का, ठीक है ना। क्लैरेट्स इक्वेशन ये आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वैसे देखा जाए तो ये लैग्रेंज भी बोला जाता है इस इक्वेशन को, ठीक है, लैग्रेंज इक्वेशन भी बोला जाता है। पहले हम आप, आपको वन वेरिएबल के लिए बताता हूँ। जैसे सपोज करो y बराबर है, y बराबर x G P plus function of p, ठीक है ना। जहाँ p की वैल्यू मैं आपको बता दूँ, p की वैल्यू होती है d y by d x, ठीक है।
यहाँ पर आपका y is a simply function of x, तो this is example of Lagrange equation, ठीक है। यहाँ पर लैग्रेंज का ये एग्जाम्पल होता है दोस्तों। अगर क्लैरोट्स इक्वेशन बनाना है तो it is a special case of Lagrange equation. Lagrange equation का स्पेशल केस क्या है कि जो जीपी है दोस्तों ये कन्वर्ट हो जाएगा पी में ओनली, तो y बराबर हो जाता है px plus function of p, ठीक है ना। ध्यान रहेगा जहाँ पर p is a क्या है, it is a form of d y by d x, ठीक है। तो इसका जो सॉल्यूशन होता है डायरेक्टली दोस्तों क्या होता है, हम p की जगह पे c रख देते हैं, जहाँ पर c क्या आपका कांस्टेंट है, ठीक है। तो p की जगह पे c रख देंगे तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, सिंपली, बहुत सिंपल है, ये इस तरीके से होता है। फंक्शन ऑफ c का मतलब है कि, या फंक्शन ऑफ p का मतलब समझ रहे हैं ना, जैसे p का मतलब क्या हो गया, जैसे हो गया under root p square plus one, कुछ भी हो सकता है, it is a function of p, ठीक है, p की फॉर्म में होगा, कुछ भी होगा, ठीक। तो ऐसे करके इसका सोल्यूशन निकलता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो एग्जाम्पल है दोस्तों, ये जो एग्जाम्पल है ये भी क्लैरोट्स इक्वेशन का एग्जाम्पल है। अब क्लैरेंट्स इक्वेशन में यहाँ पर आपके x और y दो वेरिएबल हैं, ठीक है, और z is a function of x y, ठीक है। तो अब आप बताइए ये जो फॉर्म होगी वो कैसे होगी, वो ऐसे होगी, ये होगी a, ठीक है, a मतलब कहने का मतलब है कि p x plus q y, ठीक है, plus function of p comma q, इस टाइप की ये फॉर्म में दिखती है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो जब यहाँ पर ऐसी बात आती है जहाँ p, मैं पहले बता दूं, p आपका क्या होगा, dz by D x होगा, ठीक है, और q बराबर क्या होगा, of course dz by dy होगा, ठीक। तो इस केस में जैसे कि मैंने आपको बताया पहले ऊपर वाले में क्या है आपका, ये P, मैं फिर से लिख देता हूँ, p x plus q y plus function of p q, ये है ना। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए, P और Q की जगह पे क्या रख देंगे, जैसे वहां पर P की जगह पे C रखा था तो P और Q की जगह पे A और B रख देंगे, ठीक है। तो A और B यानी हो जाएगा a x plus b y plus function of a b, इस तरह से दोस्तों ये होता है, ठीक। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ये इसी का एग्जाम्पल निकल के आता है, यानी कि z बराबर a x plus b y and function of a b, this is the function of a b. Function of a b क्या है, a square plus b square. तो ये किससे निकल कर आया होगा, ऑफकोर्स z बराबर p x plus q y plus function of a p, है ना, यानी सॉरी पी क्यू। तो z बराबर क्या होगा, p x plus q y, है ना, p x plus q y plus p square plus q square. तो ये इसका दोस्तों राइट आंसर है, ठीक है। इस तरीके से आप इसको निकाल सकते हैं। और जो दूसरा तरीका है वो भी आपको बता देता हूँ, जैसे कि आप इसको z बराबर a x plus b y plus a square plus b square को डिफ्रेंशिएट करो, ठीक है, आप इसको डिफ्रेंशिएट करो तो क्या आएगा, देखिए मैं इसको यहीं पर आपका डिफ्रेंशिएट करके बताता हूँ। देखिए d z by d x, d z by d x करके क्या आएगा दोस्तों, ये आएगा ए, आएगा ना, तो आप देख सकते हैं। और d z by d y बराबर क्या आएगा, ये आएगा बी, ठीक है। यहाँ पर पार्शियल डिफरेंशिएशन, यहाँ पर ये किसकी बात हो रही है, पार्शियल की है, ठीक है। तो भाई ये एक्चुअली क्या होता है, मैंने पहले बोला del z upon del x होता है पी और ये होता है आपका क्यू, ठीक। तो जहाँ पर ए और बी है वहाँ पर पी और क्यू रख देना है, ए की जगह पर आप रख देंगे पी और बी की जगह पर क्या रख देंगे, क्यू रख देंगे। तो फिर से P x plus Q y plus P square plus Q square, इस तरीके से आप इसको निकाल सकते हैं। और बेसिकली ये एग्जाम्पल है आपके क्लैरेंट्स इक्वेशन का, जो कि लैग्रेंज की एक स्पेशल फॉर्म है। लैग्रेंज differential equation से ही आपकी क्लैरेंट्स differential equation निकल कर आती है। बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, बहुत बढ़िया ये क्वेश्चन है, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए वही प्रश्न जो कि क्लैरेंट्स इक्वेशन पर डिपेंडेंट है और इसको किस तरीके से हम कर सकते हैं। तो solution of differential equation P square plus Q square बराबर एक्स प्लस वाई इज, इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो देखिए अगर मैं इसको, इस वाले पार्ट को मैं इधर ले आऊँ तो ये हो जाएगा x plus y minus P square plus Q square, ठीक है ना। तो मैं इसको z मान लेता हूँ, मान सकता हूँ x plus y it is a, मतलब z is a function of x y, ठीक है ना। इस टाइप की फॉर्म में मैं इसको मान सकता हूँ। आप देख सकते हैं भाई x plus y minus P square plus Q square. तो ये दोस्तों किसका एग्जाम्पल है, जैसे कि मैंने आपको बताया z बराबर होता है p x plus q y, है ना, P x plus Q y minus sorry plus function of P Q. देखिए उसी का एग्जाम्पल ये निकल कर आ गया है ना, z बराबर P x plus Q y plus function of P and Q, यही तो है। तो यहाँ पर आप साफ-साफ देख सकते हैं कि जहाँ पर आपका अगर सपोज करो अगर हमें निकालना है यहाँ पर P और Q, तो हम क्या करते हैं, अगर इसका सॉल्यूशन की बात करेंगे तो इसका सॉल्यूशन क्या होता है दोस्तों कि हम P और Q की जगह पर आप क्या रख देते हैं, A और B रख दिया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, आप क्या कर देंगे, A और B रख देंगे। जहाँ पर P और Q होते हैं उनकी जगह पर A और B रख दिया जाता है। तो यहाँ से दोस्तों क्या इसका राइट आंसर आएगा बताइए, ये इस तरह से हो जाएगा कि जहाँ पर P और Q है वहाँ पर उसकी जगह पर आप A और B रख देंगे। तो x प्लस वाई माइनस ये हो जाएगा P और Q, जहाँ पर उसकी जगह पर आप क्या रख देंगे, A स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, z बराबर आ जाएगा x plus y minus A square minus B square.
ठीक, तो इस तरीके से दोस्तों ये प्रश्न होता है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। Next question, the solution of d square minus five d plus six into y बराबर फोर ई की पावर एक्स प्लस फाइव। देखिए दोस्तों ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ये आपका linear differential equation of order second का ये क्वेश्चन है और इसका मैंने आपको बताया था कि सॉल्यूशन आप किस तरीके से निकालते हैं। पहले आप क्या निकालेंगे दोस्तों, सी एफ निकालेंगे, ठीक है, और फिर उसके बाद आप क्या निकालेंगे, प्लस पी आई। तो यहाँ पर पी आई निकलेगा क्योंकि यहाँ पर ये फैक्टर ज़ीरो के बराबर नहीं है। तो पहले हम सबसे पहले हमारा काम क्या रहेगा, सी एफ निकालना, ठीक है। तो सी एफ के लिए मैंने आपको पहले ही बोला कि आप क्या करते हैं, इसको एम मान लेते हैं, तो m square minus five m plus six बराबर हम क्या लिख लेंगे, ज़ीरो, ठीक है। तो पहले आप इसके फैक्टर निकालिए। फैक्टर से देखिए दोस्तों क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा m square minus two three जा होता है सिक्स, तो two m minus three m plus six बराबर ज़ीरो, ठीक है। और फिर इसके बाद m कॉमन ले लेंगे तो m माइनस टू और थ्री कॉमन ले लेंगे तो m माइनस टू फिर से आ जाएगा, तो m बराबर थ्री कॉमा टू इसके दो फैक्टर आ जाएंगे, ठीक है। और मैंने अभी आपको सी एफ निकालने का तरीका बताया था, सी एफ निकालने का क्या तरीका होता है, ठीक है। ये m1 है, ये m2 है, तो ये हो जाता है सी वन ई की power three x plus C two e की पावर टू एक्स हो गया। अब आपको क्या निकालना है, अभी ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं किया हुआ है, अब आपको पी आई निकालना पड़ेगा, ठीक है। पी आई के लिए आप क्या करते हैं, ये वाला जो फैक्टर है, ये वाला जो फैक्टर है दोस्तों, इसको आप इसके अपॉन में ले जाते हैं। तो आप करिए जरा इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, तो पी आई बराबर हो जाएगा, देखिए पी आई बराबर हो जाएगा फोर ई की power x plus three upon upon d square minus five d plus six. यहाँ पर ये फाइव है, ठीक है, ये फाइव है आपका, और फोर ई की power x plus five d square minus five d plus six, ठीक है, d square minus five d plus six, ठीक है। अब आपको मैंने पहले बताया था कि जब ऊपर ई हो, ठीक है, ई की पावर ए एक्स हो, तो आप किस तरीके से करते हैं, आप डी की जगह पर आप क्या रख देते हैं, ए रख देते हैं, ठीक है। लेकिन पहले मैं एक काम करता हूँ, इसको मैं अलग अलग कर देता हूँ ताकि हमारे लिए सिंपल हो जाए, ठीक। D square minus five d plus six और यहाँ पर फाइव, देखिए यहाँ पर कुछ ही नहीं है तो मैं ई की पावर ज़ीरो लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि आप कांस्टेंट है तो उसका क्या करेंगे, उसको आप ई की पावर ज़ीरो लिख दो, है ना। तो बस अब आपने क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर वन है, यहाँ पर ज़ीरो है, तो आपने डी की जगह पे यहाँ पर तो रख देना है वन, यहाँ पर रख देंगे ज़ीरो, यहाँ रखेंगे वन, यहाँ रखेंगे ज़ीरो, तो हो जाएगा फोर ई की पावर एक्स। यहाँ पर अगर आप वन रखेंगे तो वन प्लस सिक्स यानी सेवन, सेवन में से फाइव जाएगा टू प्लस फाइव अपॉन यहाँ पर ज़ीरो रख देंगे तो फाइव अपॉन सिक्स हो जाएगा। सो फाइनली टू ई की power x plus five by six, ठीक है। एंड जो हमारा लास्ट सॉल्यूशन होता है वो होता है C F plus P I. तो सी एफ की वैल्यू हमने निकाली थी सी वन ई की power three x plus C two e की power two x plus two e की power x plus five by six is the final solution of this given differential equation, ठीक है। तो यहाँ पर देखें तो इसका ए वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद अगला प्रश्न, the value of del M by del Y plus del lambda by del X from this given differential equation. देखिए वैसे यहाँ पर ये डेल लैम्डा गलत लिखा हुआ है, डेल एन होना चाहिए, लेकिन चलो कोई बात नहीं। देखिए हम इसको इस टाइप की फॉर्म में मान सकते हैं, ये आपका एम है और ये आपका एन है, ठीक है। तो यहाँ पर चलो एन नहीं दे रखा तो इसको लैम्डा मान लेते हैं। तो अब आप बताइए एम, तो आपको क्या निकालना है, पहले del M by del Y निकालना है। तो सिंपली आपको डिफ्रेंशिएट कर देना है इसको विथ रिस्पेक्ट टू वाई। कैसा डिफ्रेंशिएशन, पार्शियल डिफ्रेंशिएशन। जब पार्शियल करेंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स का तो डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा, तो ये बच जाएगा minus two x plus six Y, है ना। और फिर इसी तरह से आप क्या निकालेंगे, del lambda upon del x निकाल लेंगे। तो ये आपका लैम्डा है, तो इसकी वैल्यू आप इसका डिफ्रेंशिएशन करिए विथ रिस्पेक्ट टू एक्स आपको करना है, तो इसका तो ज़ीरो हो जाएगा, ये मिल जाएगा सिक्स वाई और माइनस एक्स क्यूब है, माइनस एक्स क्यूब का क्या हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका, आ, आप with with respect to x करें ना, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक हो गया। तो minus six y minus three x square, यही इसका होना चाहिए। तो इस तरह से देखें तो भाई कोई भी इसका राइट ऑप्शन नहीं बैठता है, तो नन ऑफ these हो जाएगा, क्योंकि minus two x plus six y और एक आ रहा है six y minus three x square, तो इस तरह से देखें तो कोई भी इसका ऑप्शन राइट नहीं बैठता, तो D is a right answer. इसके बाद अगला प्रश्न काफ़ी अच्छा प्रश्न है दोस्तों, लीनियर differential equation का प्रश्न है और ये दूसरी फॉर्म का क्वेश्चन है जिसमें हमें I F निकालना पड़ता है, ठीक है। लेकिन ये जो प्रश्न है ये इस टाइप की फॉर्म में है, d x by d y plus p x equals to q की फॉर्म में है ये, तो यहाँ पर p और q should be the function of y only होता है, ठीक है। तो this is they are the function of y only, साफ साफ यहाँ पर दिख रहा है। तो यहाँ पर हम दोस्तों निकालेंगे e की power integration p d y निकालेंगे। तो अब आप देखिए यहाँ पर से अगर आप कंपेयर करें तो यहाँ से p बराबर वन निकल कर आता है। आप देख सकते हैं कि p की वैल्यू, इसका कोफिशिएंट आपका वन है, तो e की पावर इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, dy, okay. और e की पावर इंटीग्रेशन p जो dy होता है वो आपका कितना होता है, e की पावर y होता है, ठीक। अब आप इसका निकालेंगे दोस्तों सॉल्यूशन। सॉल्यूशन निकालने के लिए आप क्या करते हैं, देखिए आप e की पावर y को यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं इसमें, तो जो इसका सॉल्यूशन आता है मैं डायरेक्टली लिखता हूँ। इसको कैसे निकालते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप क्या करते हैं, जैसे dy by D x है तो dy by D x का y लेते हैं, इंटू इतना लिख देते हैं बराबर, और आप इसका प्रोडक्ट, क्योंकि यहाँ पर d x by d y है तो आप इसका x लेंगे, तो इसका सोल्यूशन आ जाएगा दोस्तों। यहाँ पर आप बहुत ही शॉर्ट ट्रिक से इसको निकाल सकते हैं। ये आ जाएगा x ई की पावर y, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आप इंटीग्रेटिंग फैक्टर इसीलिए बनाते हो ताकि ये प्रोडक्ट रूल बन जाए, ठीक है। और क्योंकि आप e की पावर y से इसको मल्टीप्लाई कर रहे हो, e की पावर y से आप इसको पूरा मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो यहाँ पर दोस्तों क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा e की पावर y into e की power minus y log y d y plus c, ठीक है। ये आपका इस तरह से निकलेगा, ठीक है। तो अब ये और ये तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, x e की पावर y बराबर log y। अब log y का कैसे करते हैं दोस्तों, इंटीग्रेशन करना आता आता है आपको, तो इसका होता है, सीधे मैं निकाल लूँ, ये होता है y minus one log y plus c, ठीक है। अब आपको क्या निकालना है, आप देख लीजिए आंसर क्या निकालना है, ये है c plus y log y, the value of this, ठीक है। तो आपको इसकी वैल्यू निकालनी है, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, the value of x log y, इसमें तो कोई आंसर ही ढंग का नहीं दिख रहा है इसमें। तो दोस्तों इसका राइट आंसर यही होना चाहिए, x ई की पावर y, ठीक है। अगर मैं इसको आगे फर्दर सॉल्व करूँगा तो ये आएगा इस तरह से c प्लस लॉग y, मतलब y log y minus log y, इस तरीके से आता है दोस्तों ये निकल कर, ठीक है। तो ये वाला जो है आपका c log y minus log y, इस तरह से दोस्तों ये निकल कर आता है। तो यहाँ पर तो हमें इस तरीके का कोई भी आपका आंसर अभी तक नहीं दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो एक सेकेंड, यहाँ पर एक गड़बड़ हमसे हुई है, मैं इसको सही कर लेता हूँ। एक थोड़ा सा हमारे से गड़बड़ हुई है यहाँ पर दोस्तों, जो हमने इंटीग्रेशन का निकाला है ये ये हमने थोड़ा सा गलती कर दी है। जो प्रोडक्ट वाला जो रूल है ना, ये वाला क्या होता है, ये होता है आपका, सॉरी इसको मैं थोड़ा सा जल्दबाजी में मैंने इसको लिख दिया, यहाँ पर मैं इसको एक काम करता हूँ, थोड़ा मिटा देता हूँ, तो ये वाला नहीं होता है इसका, इसका होता है लॉग y माइनस वन होता है, ठीक है, log y minus one into y होता है, ठीक है। तो इस तरह से देखेंगे तो y log y minus y आएगा, ठीक, तो भी कोई ऑप्शन उसमें मैच नहीं कर रहा है। तो देखा जाए तो x यहाँ पर b वाला ऑप्शन इससे थोड़ा मैच कर रहा है, लेकिन यहाँ पर बराबर x e की पावर y भी होना चाहिए, तभी जाके सही बैठेगा, ठीक है। तो बस आपको प्रोसेस मतलब होनी चाहिए कि भाई प्रोसेस कैसे करनी है, और ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो x e की पावर y बराबर c plus y log y minus y, या जो भी आप log y minus x करो, ठीक है। लॉग x का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग x का जो इंटीग्रेशन होता है वो होता है log x minus one into x ना प्लस सी, यानी x log x minus x होता है ना। मैंने जल्दबाजी में उसको x minus one into log x कर दिया तो वो गलत है, वैसा नहीं होगा, ठीक। इसके बाद अगला प्रश्न काफ़ी अच्छा प्रश्न है, सॉल्यूशन ऑफ differential equation निकालनी है। फिर से आपके सामने दोस्तों ये वही वाली फॉर्म है, d y by d x plus p y बराबर क्यू की ये फॉर्म है। इसको आप किस तरीके से निकालेंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया, पहले आप निकालेंगे इंटीग्रेटिंग फैक्टर। इंटीग्रेटिंग फैक्टर की वैल्यू होती है ई की power integration p d x, that is e की power integration p d x क्या हो जाएगा, ई की power integration minus one upon x d x, क्योंकि आप यहाँ पर से देख सकते हैं कि पी की वैल्यू है माइनस वन अपॉन एक्स, तो ये हो जाएगा दोस्तों ई की power minus log mod x. Okay, अभी माइनस इधर चला जाएगा तो ये हो जाएगा ई की पावर लॉग एक्स की पावर माइनस वन, तो ये कट जाएगा, तो वन अपॉन एक्स इसका दोस्तों इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा। अब आपने क्या करना है, वन अपॉन एक्स से इसको मल्टीप्लाई कर देना है इस पूरी differential equation को। तो जैसे मैंने बोला आंसर में आप क्या लिखते हैं, d y by d x है तो y into one upon x क्या हो जाएगा, देखिए दोस्तों इसका आंसर ये हो जाएगा y अपॉन एक्स, ठीक है, इक्वल्स टू इंटीग्रेशन। अब आप क्या करेंगे, वन अपॉन एक्स से पूरा मल्टीप्लाई कर देंगे, ये इसका दोस्तों तरीका होता है। तो ये है आपका टू एक्स स्क्वायर, तो टू एक्स स्क्वायर आपने क्या करना है, इंटू वन अपॉन एक्स कर देना है। तो यहाँ पर आप वन अपॉन एक्स करेंगे तो ये बच जाएगा two x plus three plus four upon x, ठीक है। तो ये हो जाएगा two x plus three plus four upon x, और फिर आपने क्या कर देना है, इसका इंटीग्रेशन करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। तो y अपॉन एक्स बराबर हो जाएगा two x square by two plus three x plus four log mod x plus c. Okay, तो चाहो तो y से मल्टीप्लाई कर दो, इधर टू से टू कट जाएगा, ये बच जाएगा x cube plus three x square plus four x log mod x plus c x. ये इसका राइट आंसर होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके का आंसर आ रहा है, four x log x plus c x बिल्कुल आ रहा है, तो पहला वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। तो पहला वाला ऑप्शन इसका दोस्तों बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, फोर एक्स लॉग एक्स बिल्कुल सही।
इसके बाद एक और factual question, the differential equation आपके पास दे रखी है m d x plus n d y बराबर ज़ीरो। ये एग्जैक्ट कब होती है? देखिए दोस्तों, इसका सिंपल सा रूल है जो अभी हमने पहले निकाल के भी देखा था, इस तरह का प्रश्न हमने किया भी था, हालांकि वो एग्जैक्ट differential equation नहीं थी। तो differential equation एग्जैक्ट तब होती है जब del m upon del y बराबर हो जाता है del n upon del x, ठीक है। इस रूल को आप याद रखेंगे। फिर एग्जैक्ट differential equation को सॉल्व करने का अलग वे हो जाता है। इसका एक रूल होता है कि जैसे आपके अगर ये बराबर हो गए तो हम एग्जैक्ट differential equation को फिर चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद अगला प्रश्न, if x बराबर है आर कॉस थीटा, वाई बराबर है r sine theta, then the value of d square theta by d x square plus d square theta by d y square. देखिए काफ़ी अलग सा क्वेश्चन है और आपको d square theta by d x square निकालना है, तो आपको पार्शियल differential equation निकालनी है। तो पहले हम एक काम करते हैं, थोड़ा सा इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए अगर मैं इक्वेशन नंबर टू और वन को डिवाइड कर दूं, यानी कि टू से वन को डिवाइड कर दूं, तो हमें मिलेगा टेन थीटा। टेन थीटा बराबर मुझे मिल जाएगा वाई अपॉन एक्स, है ना। यहाँ से हमारे लिए सिंपल हो जाएगा। तो भाई थीटा बराबर आपका कितना हो जाएगा, tan inverse y upon x. बस यहाँ से मेरे को अब रूल लगाना है। तो सबसे पहले मैं क्या निकालूंगा, del theta by del x. Del theta by del x का मतलब है मुझे पार्शियली डिफरेंशिएट करना है with respect to x, y को मैं एज ए कांस्टेंट ट्रीट करूंगा। तो देखिए tan inverse y upon x, यानी आपको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है। तो देखिए टेन इनवर्स एक्स का क्या होता है, वन अपॉन वन प्लस ये हो जाएगा y square upon x square and फिर इसके बाद y minus one upon x square. यही होना चाहिए दोस्तों, बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि आप x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हो। अब आप सॉल्व करिए इसके, तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे दोस्तों तो ये आ जाएगा minus y upon x square plus y square, ठीक है। इस तरीके से आप इसको रख सकते हैं। Okay, now del theta by del x तो निकल गया। अब आपको क्या चाहिए, अब आपको इसको फर्दर डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, क्योंकि उसके बिना डिफरेंशिएट किए बिना नहीं होगा। तो फर्दर आप इसको डिफरेंशिएट करेंगे with respect to x again, तो del square theta by del x square, we will treat again y as a constant. तो यहाँ पर दोस्तों ये हो जाएगा, देखिए माइनस तो आप पहले से ही रखिए और आपने यहाँ पर क्वोशेंट रूल लगाना है। तो जब आप क्वोशेंट रूल लगाएंगे तो किस तरीके से होगा, ये हो जाएगा दोस्तों टू एक्स, ठीक है, इंटू वाई, फिर माइनस एंड then, uh, उसके बाद हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे किसके रिस्पेक्ट में, आप इसको रिस्पेक्ट में किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, आप इसको एक्स के रिस्पेक्ट में, तो ये वाला तो आपका ज़ीरो हो जाएगा, अपॉन ये हो जाएगा x square plus y square का होल स्क्वायर, ठीक है। I hope कि इस आपको समझ में आया होगा।
ठीक है, हमें यहाँ पर सिर्फ x पर फोकस करना है, बाकी सब हमारे लिए कांस्टेंट है। और आप इसमें क्वोशेंट रूल लगाइए, कैसे लगाते थे आपको याद होगा, तो बस हमें उस तरह से भी कर सकते हैं, ठीक है। या फिर मैं इसको डायरेक्टली भी कैसे कर सकता हूँ, जैसे अगर ये माना टू होता तो two upon x square plus two, कैसे आप इसको डिफ्रेंशिएट करते, आप इसको ऊपर ले जाते तो माइनस हो जाता और यहाँ पर माइनस, देन आप इसको किस तरह से करते, इस फिर आप एक्स स्क्वायर का two x upon x square plus two का होल स्क्वायर, यही तो होता, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको करेंगे जैसा कि हम करते हुए आते हैं, ठीक है, डिफरेंशियल। तो यहाँ पर आप एक काम करिए, पहले मैं इसको थोड़ा मिटा देता हूँ, ये मैं मिटा देता हूँ, और चलिए अब यहाँ पर तो ये ठीक हो गया, ये हो गया minus two x y upon x square plus y square का होल स्क्वायर, ठीक है। अब आप क्या निकालेंगे, इसी तरह से del theta upon del y निकालेंगे, ठीक। तो del theta upon del y के लिए पहले मैं थीटा लिख देता हूँ, थीटा बराबर है tan inverse y by x है, ठीक है। तो भाई del theta upon del y क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फिर से one upon one plus y square upon x square into ये हो जाएगा वन अपॉन एक्स, ठीक है। अब अभी का जो केस है वो अलग है, आप वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं और एक्स को आप ट्रीट कर रहे हैं एज अ कांस्टेंट, ठीक है। तो <clears throat> जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा x upon x square plus y square, इसको आप सॉल्व करके इस तरह से निकाल सकते हैं। फिर से मेरे को क्या करना पड़ेगा, इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। जब मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूँगा दोस्तों तो यहाँ पर आपका d square theta by d y square क्या आएगा, आप देख सकते हैं, ये हो जाएगा x square plus y square, ठीक है, इंटू जब आप इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, माइनस एंड then उसके बाद आप x करेंगे और इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा two y upon x square plus y square का होल स्क्वायर, ठीक है। और फिर यहाँ पर हो जाएगा, ये इसका आंसर आ जाएगा minus two x y upon x square plus y square का होल स्क्वायर, ठीक है। अभी ज़रा हम ऊपर वाले डिफरेंशिएशन को एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर हमने थोड़ा सा इसमें गलत कर दिया, इसको थोड़ा आप सही कर लीजिएगा। यहाँ पर पहले देखना कि यहाँ पर माइनस भी था ऑलरेडी, तो माइनस माइनस का दोस्तों क्या हो जाएगा प्लस, क्योंकि बाहर से भी एक माइनस है ना। हमने यहाँ पर इसको एक तो पहले हमने उल्टा कर दिया और यहाँ पर दोस्तों बाहर से माइनस भी है, तो माइनस माइनस का प्लस हो जाना है, ठीक है। यहाँ पर माइनस आना चाहिए था और ये प्लस में होना था, चलो कोई बात नहीं, लेकिन ये वाला आपका प्लस में हो गया। तो अब देखिए आप यहाँ पर से देख सकते हैं कि ये वाला पार्ट इसका प्लस में है, ये वाला पार्ट प्लस में है, ठीक है, और ये वाला पार्ट आपका माइनस में है। तो अगर आप इन दोनों का सम करेंगे, del square theta by del x square plus del square theta by del y square, दोनों का सम करेंगे तो बराबर ज़ीरो आ जाएगा सिंपली, ठीक है।
तो दोस्तों ये थे differential equation के। दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन हैं, एक ही वीडियो में कराने पॉसिबल नहीं हो पाते। हमारी कोशिश यही रहती है कि आपके लिए सेलेक्टिव क्वेश्चंस लेकर आएँ। सेलेक्टिव क्वेश्चंस का मतलब ये ऐसे क्वेश्चन लेकर आना होता है दोस्तों कि जो आपका टाइम ज़्यादा कंज्यूम नहीं करें और आपको उन्हीं क्वेश्चंस पर टारगेट करना होता है एग्जाम में। सफलता पानी है तो दोस्तों इसी तरीके से आप क्वेश्चंस को टारगेट करना सीखिए। जब आप ऐसे क्वेश्चन को टारगेट करना सीखेंगे तभी जाके आप सफल हो पाएंगे। <clears throat> एग्ज़ाम में जब दोस्तों हम कोई भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं तो सबसे इम्पॉर्टेंट ये होता है कि दोस्तों हम किन क्वेश्चंस को नहीं अटेम्प्ट करेंगे। हम जब एग्ज़ाम देते हैं तो हमें कई तरह के क्वेश्चन आ रहे होते हैं, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि जो बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होते हैं। तो हमें at the same time time को भी सेव करना है और क्वेश्चन भी हमारा सही हो जाए, तो इसलिए हमें ऐसे क्वेश्चन को टारगेट करना होता है और ऐसे क्वेश्चन जो कि बहुत लेंदी होते हैं उनको हमें छोड़ना होता है। तो यही दोस्तों हमारी ट्रिक होनी चाहिए किसी भी क्वेश्चन को करने की। <clears throat> तो दोस्तों अगली वीडियो में हम differential equation के कुछ और इम्पॉर्टेंट ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आएंगे। आपको ये वीडियोस अगर पसंद आती हैं तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ऐसे लोगों तक पहुंचाइए जिनको इनकी आवश्यकता है। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care and goodbye.